बिस्मिल्ला रह्मान रहीम, Assalamualaikum, आज हम Exercise 3.1 का question solve करेंगे Question No.7 आप देते हैं, यहाँ पर आपको find करनी है value और यहाँ पर आपको 5 parts given है X की value –4 और Y की value 9 यहाँ आपको X और Y variable given है और इनकी values given है आपको आपने इसको find करनी है इस expression की value तो यहाँ पर X जहाँ पर है वहाँ आप –4 put करेंगे और जहाँ Y है वहाँ आप 9 put करेंगे पर 5, X की place पर लिखा आपने –4 और Y की place पर लिखा 9 किर अपने रिखा 3, x की प्लेस पे रिखा minus 4, आपने पूर्ट की ए square, square root, y की प्लेस पे रिखा 9, 10 plus 4 to 6, यह आपका first step complete हो गया, अब आपने next step में bracket को solve करनें, आपने रिखा 5, 9 plus में है और 4 minus में, तो plus, minus, minus, 9 में से आपने 4 को subtract किया, तो result में आगया 5, then आपने रिखा 3, आप minus 4 है और यहाँ पर square given है, ठीक है, अगर यह even power होती है, तो यह positive हो जाती है, value हो तो यहाँ पर given है, अगर minus 4, तो आप यहाँ पर लिखोंगे 4 multiply by 4, और पर आपने रिख दिया, 9 plus 6, next step ने आपने 5 multiply by 5, 55, 25, तो आपने रिखा 3, 4 multiply by 4, 16, and आपने 9 में 6 को plus किया, तो यहाँ बर भी आगया आपने पास, 15, then आपने रिखा 25, फिर इसके बाद आपने यहाँ पर 16 को multiply किया, 3 से, तो result आजाएगा 48, अब यह आपने रिख दिया 15, यह आपका simplify हो गया, अब यह आगे cutting नहीं हो सकता possible, तो simple ही हमारा result है, पार 2 आपको यहाँ given है, 42, A की प्लेस पे 3, B की प्लेस पे 2 लिखा, और C की प्लेस पे 1 लिखा, और Q, फिर आपने लिखा 3, A की प्लेस पे 3 स्क्वाइर, B की प्लेस पे 2, और प्लस और फिर आपने लिख दिया C की, फिर आपको यहाँ पे given है 1, तो आपने 1 लिख दिया, अब आपने यहाँ आपड, सिंप्लिफाइ करने के लिए 42 को एजटेस लिखा, 3 को एजटेस लिखा, और आपको यहाँ पे given है 2 पाइ स्क्वाइर, तो 2 स्क्वाइर हो जाएगा, 2 multiply by 2, 4, और 1 का cube means 1, क्योंकि 1 को आप अगर 3 टाम expand करेंगे, तो 1 multiply, 1 multiply by 1, तो result आपको आजएगा 1, फिर इसके बाद आपने लिख दिया, 3, 3 का square 9, 3 square की meaning है कि आपने लिख दिया, 3 multiply by 3, फिर आपने रिखा 2 and plus 1, फिर आपने यहाँ पे simplify कर देना है, आपने 42 को 3 से multiply करना है, तो आपका result आजएगा 1, 26, और next step में आपने 3 multiply by 9, 27, और bracket में रिख दिया 2 and plus 1, अब आपने next step में 126 को multiply करना है, 4 के साथ, तो यहाँ पर आपका result आजएगा 504, denominator में आपको गिवन है 27, और 27 को आप 2 से multiply करेंगे, तो result आजएगा 54 and plus 1, तो यहाँ आपका result आजएगा 504 divided by 55, आप 3 में आपको यहाँ पर x plus y पर गिवन है q, और इसी तरह यहाँ पर x, y, z की आपको different values गिवन है, तो इस question में भी आपने यहाँ पर x की place पर put करना है, यहाँ पर given है 2, तो x की place पर आपने लिखना है 2 plus, और y की place पर आपने लिखना है minus 4, और whole पर लगाना है q, then minus का sign z की place पर लिखना है 3, और whole पर लिखना है square, x की place पर यहाँ पर 2 का square, y की place पर minus 4 पर square, और plus और z की place पर 3 का square, क्योंकि z के मैं है 3, अब आपने यहाँ पर इस bracket को solve करना है, तो आपने लिखा, 2 plus minus, minus 4 और whole पर लगाया q, then minus और पर लिखना 3 और आपने लिखना square, अब 2 square जब है यहाँ पर तो यह हो जाएगा 4, तो क्योंकि 2 multiply by 2 बन जाता है 4, अब यहाँ given है minus 4 पर square, तो मैंने आपको भी previous question में बताया, कि 2 इस पर even power है, तो यह result positive हो जाएगा, 4 multiply by 4, 16 plus, 3 square means 9, अब आपने 4 में से 2 को minus किया, तो यहाँ result आगिया, minus 2 cube minus 3 का square, 3 का square हो जाएगा, आपके पास यहाँ पर 9, then इसके बाद आपने यहाँ पर 16 को 4 से multiply कर देना है, तो यहाँ result आजएगा, 64 plus 9, अब 2 का cube आप सॉल्फ करेंगे, क्योंकि यहाँ पर यह odd है, 3 is the odd number, power odd होगी, तो sign minus ही आएगा, और 2 का cube हो जाता है, 8, क्योंकि 2 multiply by 2 multiply by 2, 2 multiply by 2, 4 and 4 multiply by 2, 8, तो इसलिए आपने लिख दिया 8, and then फिप minus और फिए आपने लिखा 9, अब आपने 64 में नीचे 9 को यहाँ plus किया, तो result आगया, 73, और minus 8 and minus 9 क्योंकि दोनों में minus का sign है, तो यह हो जाएंगे, plus sign आप minus का लिखेंगे, लिखेंगे, 17 upon 73, तो this is our result, अब यहाँ हमारे पास part 4 given है, part 4 में भी आपको इस question में, x, y, z, v, c, यह different variables और उनकी values given है, और आपने इस में put करके इसको simplify करना है, आपने यहाँ पर first step में लिखा, 3, x की place पर यहाँ given है, 2, तो आप यहाँ पर x की place के लिखेंगे, 2, और whole पर square, देन लिखाँ है y, तो y की place के लिखेंगे, minus 1, divided by z to z की place के 3, minus cosign v की place के 4, और c की place के लिखेंगे, 1 upon 3, तो आपकेंगे 1 upon 3, divided by x plus 1, or x given 2, and plus 1, आपने लिखेंगे 3, 2 by square 4, and minus 1 as it is, divided by 3, minus, 4 multiply by 1, 4, divided by 3, or 2 plus 1, यहाँ पर आगे 3, 3 multiply by 4, 12, and 12 multiply by minus 1, minus 12, divided by 3, minus, अब यहाँ पर आपके जो value given है, 4 divided by 3, और यह divide हो रहा है 3 से, तो यह हमें मालूम है, कि divide के sign को आप convert करते हैं, multiply में तो लिख देते हैं, 1 upon 3, तो यहाँ पर रिजल्ट आजेगा, 4 multiply by 1, 4, and 3 multiply by 3, 9, अब आपने next step में इसको simplify करना है, यहाँ पर आपने LCM solve कर लेना है, आपने लिखा 3 and 9, तो 3 सब दिवाइट किया, 3, 1 is a 3, 3, 3 is a 9, अगीन 3 से किया, 3, 1 is a 3 or 1, आप factors आगई यहाँ पर 3 multiply by 3, 3 multiply by 3 हो गया 9, तो आपने यहाँ पर दिना है 9, अब आपने इस 9 को दिवाइट करना है, इस 3 के साथ, यानि 9 divided by 3, तो result आएगा 3, और इस 3 को आपने यहाँ पर numerator से multiply कर देना है, then 9 को आपने 9 से डिवाइट किया, तो result आएगा 1, अब आपने इस 12 को 3 से multiply करना है, तो 12 को जब हम 3 से multiply करेंगे, तो result आएगा minus 36, minus and 4 को 1 से multiply किया, तो result आगया 4, आप 36 में आपने 4 को प्लस कर देना है, तो यहाँ result आजएगा, minus 40 divided by 9, सो यह हमारा part 4 सिंप्लिफाय हो गया, और इसकी value है, minus 40 upon 9, BCD, 4 variables की values given है, इस step में हम यहाँ पर value put करेंगे, एक ही place पे हमने रखा 1, और यहाँ पर given है, B squared, और B यहाँ पर question में, यहाँ given है 3, तो आपने यहां लिखा 3, और लगा दिया है, minus square, फिर minus और फिर लिखा हुए C, और C given है bracket में, यहाँ minus 3 तो आपने लिखा bracket में, minus 3 और whole bracket आपने close कर दिया, then multiply का sign, यहाँ पर given है A, आपको A की place पर आपने लिखा 1, फिर plus का sign, C और D square, C की place पर आपने लिखना है minus 3, D की place पर आपको रखना है 2, और फिर whole पर square, और फिर आपने whole bracket बंद कर दिया, यहाँ पर रखना है आपने C plus D, और C given है आपको minus 3, plus, और D given है आपको 2, इसी तरहां यहाँ पर A की place पर 1 का square, B की place पर 3, minus, और D की place पर 2, and bracket close, अब अपने है लिखा 3 का square है, तो 3 square solve हो की होता है 9, and 9 multiply by 1, तो result है का 9, minus, minus, plus, 3, bracket close, यहाँ आपने लिखा 1, फिर आपने है पर इसको simplify किया, तो 2 का square 4, and 4 को आपने 3 से multiply किया, तो बन गिया 12, and plus, minus, minus, और तो आपने लिखने है 12, multiply का sign, अब यहाँ minus 3 और plus 2 है, 3 में से 2 को minus किया, तो result आगिया minus 1, 1 का square 1, and 1 multiply by 3, 3, 3, and then minus 2, अब 9 plus 3, 12, 12 में से आपने 1 minus किया, तो minus 11, 3 में से 2 आपने minus किया, तो result आया 1, अब आपने इसको simplify कर, 12 multiply by minus 1, तो result आजेगा minus 12, and minus 11 multiply by minus, minus 11 multiply by 1, तो result आजेगा minus 11, minus से minus cancel, तो यहाँ result आगिया, 12 upon 11, तो आपने तो आफ शोराणने 2 किया यालोगए एसको राजकादी slaveぉ Fest किया, हम आपने में अधने किया, 2 आपने हम किया शोराणने 2 आपने 3 आप пожाने 3 आपोड़ए 들고 याँ ठापने 2 अज्वाने 2 आपोड़़ए गयों, झाल झाल